हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक तो माई यूटूब चैनल सपनाज इजी गार्डिनिंग टिप्स फ्रेंट्स आज इस वीडियो में मैं आपको बारा ऐसे प्लांट्स और ट्रीज की बारे में बताने जा रहे हूं जो दिन रात ऑक्सीजन बनाने का काम करते हैं और वातावरन को शुद करते हैं बहुत अधिक मात्रा में ये ऑक्सीजन रिलीज करते हैं तो जो सबसे पहला प्लांट है जो आप देख रहे हैं वो है ये जरबेरा का प्लांट जरबेरा का ये बहुत ही खूपसूरत प्लांट है जो पूरे साल फ्रावरिक करता है ये बहुत अधिक मात्रा में आकसीजन बनाने का काम करता है नेक्स जो प्लांट है वो है ये मनी प्लांट मनी प्लांट भी बहुत जादा मात्रा में आकसीजन बनाने का काम करता है इसके बाद जो प्लांट आता है वो है ये अरेका पाम अरेका पाम भी बहुत अधिक मात्रा में oxygen release करता है और ये दिन रात oxygen बनाने का काम करता है तो आपको इसे भी अपने घर पर जरूर लगाना चाहिए. नेक्स जो प्लान्ट है वो है ये तुलसी का प्लान्ट जो कि हम सभी के घरों पर होता है और तुलसी वातावरन को शुद्ध करती है और बहुत ज़ादा मात्रा में तुलसी जो है वो oxygen बनाती है oxygen release करती है तो ये प्लान्ट हम सभी के घरों पर जरूर होना चाहिए. नेक्स्ट जो प्लांट है वो है ये अलोवेरा का प्लांट अलोवेरा का प्लांट भी बहुत अधिक मात्रा में आकसीजन बनाता है और रिलीस करता है इसके बाद जो ट्री आता है ये पेड़ है पीपल का पेड़ बहुत जादा मात्रा में आकसीजन रिलीस करता है और ये द तो ये भी बहुत जादा मात्रा में oxygen जो है वो release करता है बरगत का पेड़ भी बहुत अधिक मात्रा में oxygen release करता है तो हमें अपने घर के आसपास बरगत का पेड़ भी जरूर लगाना चाहिए ताकि वातावरन शुद्ध हो इसके बाद जो next plant आता है वो है ये ficus का plant इसे हमें अपने घर पर जरूर लगाना चाहिए ये भी बहुत अधिक मात्रा में oxygen रिलीज करता है नेक्स चो plant है वो है ये इसनेक plant इस नेक plant एक इंडोर plant है और यह बहुत अधिक मातरा में oxygen को release करता है next चो plant आता है इसके बाद वो है lucky bamboo जिसे bamboo plant भी हम कहते हैं यह भी बहुत अधिक मातरा में oxygen release करता है सबसे last चो plant है वो है यह जूही का plant यह भी दिन रात oxygen बनाने का काम करता है तो इसे भी आप अपने घर पर जरूर लगाईए तो friends यह थे कुछ 12 ऐसे plant और trees जो दिन रात oxygen बनाने का काम करते हैं और हमारे वातावरण को शुद्ध करते हैं तो हमें इन plants को अपने घर पर लगाने की और कुछ इन trees को अपने घर के आसपास लगाने की जरूर कोशिश करने चाहिए ताकि हमारे आसपास का वातावरण शुद्ध हो सके और यह plant oxygen रिलीस करते रहें और वातावरण को इसी तरह से शुद्ध करते रहें तो फ्रेंड्स यह था मेरा एक छोटा सा बहुत इंफर्मेटिव वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जरूर प्रस करिएगा